कैवियार ये कैसे बना है और ये इतना महंगा क्यों है? ये कैवियार एक लाख डॉलर लायक क्यों है? आह, कैवियार पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा मांग वाले आहार में से एक, लेकिन जब ये शैम्पेन के हजार डॉलर की बोतलों के साथ फैंसी डोल आउट लग सकता है तो क्या आपने कभी सोचा है कि ये कहां से आता है? जैसे वॉलमार्ट से लेकर ये कैवियार 1.22 डॉलर प्रति औंस क्यों है, लेकिन ये कैवियार 3,220 डॉलर प्रति औंस है? क्या फर्क पड़ता है, कहां से आता है और है भी क्या? खैर, मुझे उम्मीद है कि आपको भूख लगी होगी और आपका पर्स तैयार हो रहा होगा, क्योंकि हम इस बात पर ध्यान देने वाले हैं कि दुनिया का सबसे महंगा खाना कैसे बनाया जाता है। ठीक है, मुझे पैसे से खरीदे जा सकने वाले कुछ सबसे हाई एंड कैवियार पर एक नजर डालकर आपकी भूख को शांत कर देता हूँ। ये ईरानी अलमास कैवियार है, जिसे Guinness book of world record से आधिकारिक तौर पर दुनिया के सबसे महंगे कैवियार के रूप में पहचान हासिल है। इसकी सबसे महंगी कीमत पर इस सामान की कीमत 34,500 प्रति किलो डॉलर से ज्यादा हो सकती है, जो 1,000 प्रति औंस से थोड़ा सा कम है। तो इस सामान का एक चम्मच अपने आप में सौ डॉलर खर्च कर सकता है, ये तो बहुत ही ज्यादा है, लेकिन आसानी से इसकी कीमतें और भी ज्यादा हो सकती हैं। 2015 में स्ट्रोटार्गा बियांको नामक एक कैवियार मनगढ़ंत बाजार में एक लाख तेरह हजार छह सौ तीस डॉलर प्रति किलो की दर से प्रवेश किया। आप सचमुच उस कीमत के लिए एक टॉप एंड टेस्ला मॉडल खरीद सकते हैं। एक विशेष पारिवारिक व्यवसाय ग्रिल द्वारा बनाया गया उत्पाद विशेष रूप से ऑर्डर करने के लिए ही बनाया गया था, जिसमें 22 कैरेट सोने की पत्ती को बारीक चूर्ण करने का विकल्प था। ये एक इस सामान के सिर्फ एक चम्मच के लिए अंतिम कीमत अविश्वसनीय 480 डॉलर तक ले आया होता। माना जाता है कि इनका स्वाद हल्का नमकीन होता है, जिसमें नाजुक असामान्य मोती जीभ पर फिसलते हैं और काटने पर फट जाते हैं, जिसमें एक मक्खन मलाईदार बनावट का पता चला है। यार यार इसकी आवाज से मेरे मुंह में और आंख में दोनों पानी आ रहा है। जाहिर है ये अलग में कुछ अच्छा कैवियार होना चाहिए, लेकिन बहुत दूर के अतीत में इस तरह की ऊंची क्वालिटी वाले कैवियार की कीमत इतनी अधिक नहीं होती थी। अमेरिका में 19वीं शताब्दी में वास्तविक उच्च क्वालिटी वाले कैवियार को डॉलर पर सिर्फ पैसे में बेचा जाता था। सैलून और दुकानों जैसे कुछ जगहों पर कैवियार असल में मूंगफली की तरह साइड डिश के रूप में मुफ्त में दिया जाता था, क्योंकि इसकी नमकीनता संरक्षकों को ज्यादा पीने के लिए प्रेरित करती है। यूरोप में लगभग उसी समय मछुआरे नियमित रूप से अपने सुअरों को कैवियार खिलाते थे या बस इसे सड़ने के लिए समुद्र पर छोड़ देते थे। मानो या ना मानो, प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत से ठीक पहले एक किलोग्राम कैवियार की कीमत केवल एक पाव रोटी की तुलना में थोड़ी अधिक थी। तो क्या हुआ? ठीक है, इसे समझने के लिए हमें इस बारे में और जानकारी की जरूरत है कि कैवियार असल में है क्या और ये कैसे बनाया जाता है। लेकिन इससे पहले कि हम ऐसा करें, क्या आप नीचे दिए गए लाइक और सब्सक्राइब बटन को दबाकर हमेशा भूखे रहने वाले यूट्यूब एल्गोरिदम को फीड करने में मेरी मदद कर सकते हैं? <laughs> इस तरह से मैं आपके लिए इस तरह की उच्च गुणवत्ता वाली गहरा गोता लगाने वाली सामग्री मुफ्त में ला सकता हूँ। सब कुछ कर दिया, बहुत शुक्रिया। अब चलिए उस सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न को पूछ लेते हैं।
आखिर कैवियार है क्या? इसे स्पष्ट रूप से और अनाकर्षक रूप से रखने के लिए कैवियार अनिषेचित मछली के अंडे या अधिक सटीक रूप से फिश रो कहने का एक बहुत ही शानदार तरीका है, लेकिन सभी फिश रो कैवियार नहीं होती हैं। ये उदाहरण के लिए कैवियार नहीं है, ये भी नहीं है, लेकिन ये तो है। एक नज़र के अलावा उन्हें बताना मुश्किल है, है ना? तो क्या बड़ा अंतर है? ठीक है, जबकि सभी लगभग मछलियां मछली रो का उत्पादन कर सकती हैं, केवल एक ही मछली है जिसके अंडों को आधिकारिक तौर पर कैवियार गुणवत्ता का माना जाता है। और क्या ये कैपिलर मछली के अंडे नहीं है, जो कि वॉलमार्ट के भ्रामक रूप से चार डॉलर कैवियार का नाम है? नहीं, असली कैवियार के रूप में आधिकारिक तौर पर पहचानी जाने वाली एकमात्र रो स्टर्जन मछली से आती है। ये सबसे प्राचीन मछलियों में से एक है जो आज भी दुनिया भर में तैर रही हैं। इसकी उत्पत्ति लगभग 145 से छियासठ मिलियन वर्ष पहले ऊपरी क्रिटेशियस काल में हुई थी। इन फैंसी मछलियों की 27 अलग अलग उप प्रजातियां हैं, जिनमें से सभी लगभग 7 से 12 फीट लंबाई के साथ काफी बड़ी होती हैं। हालांकि अब तक का सबसे बड़ा रिकॉर्ड किया गया है। एक बेलुगा स्टर्जन 1827 में वोल्गा नदी के मुहाने में खोजा गया था और 23 फीट 7 इंच लंबा था। इसने अपना वजन लगभग असली 3500 पाउंड रखा, जिससे ये लगभग एक कार के औसत वजन का बन गया। बाप रे, वो एक बड़ी मछली थी। अन्य लोकप्रिय प्रजातियां जैसे ओसेट्रा, कलुगा और सेवरुगा आमतौर पर लंबाई में 7 से 12 फीट के बीच होती हैं, जिसका मतलब है कि उनका वजन औसतन 1000 से 2000 पाउंड के बीच होता है। ये एक कार का वजन नहीं है। ये अभी भी एक भव्य पियानो से लगभग दोगुनी बढ़ी है। परिप्रेक्ष्य के लिए इस निरपेक्ष जानवर को 1922 में वापस पकड़ा गया था, जिसकी माप 23 फीट थी और इसका वजन लगभग 2700 पाउंड था। तो रिकॉर्ड तोड़ने वाला उससे पूरे 800 पाउंड भारी था। बहुत खूब। अब जब आप मानते हैं कि मादा मछली के अंडाशय, वो हिस्सा जहां उनके सभी अंडे बनते हैं, स्टर्जन के कुल शरीर के वजन का 30% हिस्सा बना सकते हैं, तो आपको इस बात का अंदाजा हो जाता है कि एक मछली कितना कैवियार पैदा कर सकती है। ये मानते हुए कि हम 2000 पाउंड मछली के साथ काम कर रहे हैं, बड़े ऑल अंडाशय के साथ ये मछली अकेले 600 पाउंड तक के अंडे ले जा सकती है। इसके विपरीत मानव अंडाशय का वजन लगभग एक चौथाई औंस होता है। लगभग 170 पाउंड वजन वाली औसतन महिला के साथ वे अपने शरीर के वजन का एक प्रतिशत भी नहीं खाते हैं। असल में वे अपने शरीर के वजन का 0.1% भी नहीं बनाते। वे एक छोटा सा 0.0001% बनाते हैं। अगर किसी महिला के शरीर का 30% हिस्सा अचानक उसके अंडाशय से बना होता है तो वे मोटे तौर पर उसकी जांघों के आकार और वजन के होंगे। शीर्ष महिलाओं की तरह ये पहले से ही काफी मुश्किल नहीं है, लेकिन ये सैद्धांतिक अंडाशय की बात काफी है। चलो वापस स्टर्जन पर चलते हैं। ये बड़ी मछलियां दुनिया भर के ताजे पानी, तटीय जलीय और भीतरी समुद्र में रहती हैं। वे कभी एक संपन्न प्रजाति थे जो मुख्य रूप से कैस्पियन और ब्लैक सीज की ओर जाने वाली नदियों और मोहल्लों में रहते थे और कुछ हद तक उत्तरी अमेरिका, यूरोप और एशिया की अन्य नदियां। व्यापक होने के साथ साथ ये बड़ी मछलियां 100 साल तक भी जीवित रह सकती हैं। हालांकि मछली अतिशोषण, प्रदूषण और मनुष्यों के निवास स्थान के शरण के बहुत बड़े पैमाने का मतलब था कि उन्नीस तक स्टर्जन की जंगली आबादी इतनी कम हो गई थी कि एक बार भरपूर प्रजातियों में से चार को विलुप्त माना जा रहा था। प्रदूषण और बांध निर्माण का मतलब था कि स्टर्जन के लिए उस दर पर प्रजनन करना लगभग असंभव था जिस दर पर मनुष्य उनका शिकार कर रहे थे। ये उल्लेख करने की आवश्यकता नहीं है कि मादा स्टर्जन एक समय में सात लाख अंडे दे सकती है, जबकि पचास हजार में से केवल एक ही वयस्कता में जीवित रहती है। पूरी स्टर्जन प्रजाति को तब लुप्त प्राय के रूप में वर्गीकृत किया गया था और उन्हें मिटाए जाने से बचने के लिए एक अंतिम खाई संरक्षण अधिनियम के तहत रखा गया था। इसलिए 2006 में जंगली कैवियार व्यापार पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया गया था। ये नौ प्रमुख कैवियार उत्पादक देशों द्वारा लुप्त प्राय प्रजातियों के सम्मेलन को साबित करने में विफल होने के बाद आया कि जंगली स्टर्जन की खेती एक स्थायी अभ्यास थी। उसके बाद ये नौ देश रूस, Iran, Azerbaijan, Kazakhstan, Turkmenistan, Bulgaria, Romania, Serbia, Montenegro और यूक्रेन केवल खेती वाले स्टर्जन से कैवियार का उत्पादन करने तक सीमित थे। हाँ, मछली इतनी लोकप्रिय साबित हुई, इंसानों ने जंगलों में विलुप्त होने के कगार पर उनका शिकार किया, मुख्य रूप से उनके अंडे के लिए। यह पिछले कुछ वर्षों में देखी गई कीमतों में वृद्धि का हिस्सा है, लेकिन ये एकमात्र कारण नहीं है कि ये अंडे आप विशेष डॉलर प्राप्त करते हैं। ये समझने के लिए हमें ये देखने की जरूरत है कि कैवियार की खेती कैसे की जाती है। बहुत बड़ी मछली होने के नाते स्टर्जन को बढ़ने और पनपने के लिए बहुत सारी जगह की जरूरत होती है। अच्छी तरह से देखभाल करने वाली मछली के साथ सबसे अच्छी गुणवत्ता वाले कैवियार का उत्पादन होता है। जैसे इन सुविधाओं को विशाल होने की जरूरत है, जिनमें से प्रत्येक में पूल और तालाब हैं जो स्टर्जन को लार्वा से पूरी तरह से विकसित मछली बनाने के लिए समर्पित है। इन सुविधाओं के अंदर पानी को बार बार फिल्टर और रिकंडीशन करना पड़ता है। ऑक्सीजन और पानी के तापमान जैसे पानी के मापदंडों को कड़ाई से नियंत्रित और सावधानीपूर्वक मापा जाना चाहिए, जैसा कि आप शायद बता सकते हैं। उच्च गुणवत्ता वाला स्टर्जन को पालना सस्ता नहीं है। एक छोटे कैवियार संयंत्र के निर्माण और उपकरण की लागत कम से कम दो मिलियन डॉलर से शुरू होती है और उस मामले के लिए श्रम, अतिरिक्त उपकरण या मछली की लागत के बिना है। युवा स्टर्जन को विकसित होने पर ज्यादा प्रोटीन आहार और लगातार खाने की जरूरत होती है। उसके शीर्ष पर स्टर्जन मांसाहारी होते हैं, आमतौर पर अकशेरुकी क्रस्टेशियंस और अन्य छोटी मछलियों को खिलाते हैं। इसलिए मछलियों को टिप टॉप स्थिति में रखने के लिए प्रीमियम फिश फ्लेयर्स पर्याप्त नहीं होंगे। इन लोगों को फलने फूलने के लिए औद्योगिक मात्रा में समुद्री भोजन की जरूरत होती है। फिर भी बिल में जोड़ने के लिए एक और खर्च। एक बार जब मछली अंत में समीकरण में कारक हो जाती है तो सूत्रों का सुझाव है कि आप 60 से 600 डॉलर प्रति मछली कहीं भी भुगतान करने की उम्मीद कर सकते हैं, और फिर भी इनाम तत्काल नहीं है। यदि आप मुर्गियों के बारे में सोचते हैं तो किसान 6 से 8 सप्ताह की उम्र में ये पहचान सकते हैं कि क्या वे नर हैं या मादा, और एक बार नर को छानने के बाद वे लगभग 18 सप्ताह की उम्र में अंडे देना शुरू कर सकते हैं। लेकिन उप प्रजातियों के आधार पर स्टर्जन को नर या मादा के रूप में तब तक पहचाना नहीं जा सकता जब तक कि वे कम से कम दो साल के नहीं हो जाते। हालांकि ये प्रतीक्षा आठ वर्ष तक हो सकती है। इस वजह से अधिकांश किसान जल्द से जल्द ये पुष्टि करने के लिए अल्ट्रासाउंड परीक्षण करेंगे कि वे पुरुष हैं या महिला। मादाओं को तब पहचान के लिए इलेक्ट्रॉनिक रूप से टैग किया जाता है, पुरुषों से अलग किया जाता है और उनके बढ़ने पर उनकी निगरानी की जाती है। लेकिन सिर्फ इसलिए कि उनके लिंग की पहचान हो गई, इसका मतलब ये नहीं है कि ये लाभ काटने का समय है, लंबे शॉट से नहीं, क्योंकि उप प्रजातियों के आधार पर अंडे का उत्पादन करने के लिए आवश्यक परिपक्वता तक पहुंचने में स्वाभाविक रूप से स्टर्जन को लगभग 10 साल लगते हैं। बेलुगा स्टर्जन सबसे बड़ी और सबसे बेशकीमती किस्मों में से एक है, जिसे प्राकृतिक परिपक्वता तक पहुंचने में कम से कम उन्नीस साल लगते हैं। साइबेरियाई स्टर्जन को 20 साल तक का समय लग सकता है, जबकि कलुआ स्टर्जन को 23 साल का वक्त लग सकता है। हालांकि जब उन्हें खेती की जाती है या कैद में रखा जाता है तो ये वजन आधे तक कम हो सकता है। किसानों से उपयोग किए जाने वाले सभी हार्मोन्स के लिए शुक्रिया। तो अंडे से अंडे तक एक स्टर्जन किसान को इन मछलियों को उस बिंदु तक उठाने में लगभग एक दशक लग सकता है जहां वे अंततः मूल्यवान है, लेकिन फिर भी स्टर्जन अपने अंडे रातों रात विकसित नहीं करते हैं। मादा स्टर्जन को अपने अंडों की पूरी तरह से विकसित करने के लिए कृत्रिम सर्दियों को सहन करने की जरूरत होती है, जो पानी के तापमान को उनतालीस डिग्री फ़ारेनहाइट और उससे कम करके हासिल किया जाता है और सर्दियों की स्थिति की नकल करने के लिए प्रकाश के स्तर में हेरफेर किया जाता है। मादाओं को इस वातावरण में बिना भोजन के बिना उसी प्रजनन अनुभव की नकल करने के लिए रखा जाता है जो जंगली में उनके पास होगा, लेकिन कैवियार की उच्चतम संभव गुणवत्ता सुनिश्चित करने के लिए इन अंडों को परिपक्वता के प्रमुख क्षण में काटा जाना चाहिए। किसान इसे कैसे समझ सकते हैं? एक मछली पर नियमित अल्ट्रासाउंड स्कैन किए जाते हैं। हर एक स्कैन के साथ एक बड़ा मूल्य टैग जुड़ा होता है, क्योंकि मछली को शामक कार्बन डाइऑक्साइड के संपर्क में या बहुत कम विद्युत धाराओं के उपयोग से सावधानी से एनेस्थेसाइज करने की आवश्यकता होती है। ये एक महंगी प्रक्रिया है जिसे हर मादा मछली के लिए दोहराना पड़ता है, और ये देखते हुए कि इनमें से प्रत्येक खेत में हजारों मादा स्टर्जन हो सकती हैं, ये ना तो सस्ता और ना ही जल्दी। बायोप्सी, जो ऊतक के छोटे नमूनों को हटाने के लिए नियमित रूप से उत्पादित अंडों की गुणवत्ता, साथ ही आकार और रंग का आकलन करने के लिए भी ली जाती है। ये सब परीक्षण और विश्लेषण के बाद ही ये निर्धारित किया जा सकता है कि एक स्टर्जन अंततः कटाई के लिए तैयार है, और यही वो हिस्सा है जहां चीजें गड़बड़ हो जाती हैं। एक बार जब एक पकी हुई मछली की पहचान हो जाने के बाद किसान एक प्रक्रिया शुरू करते हैं जिसे पर्जिंग कहा जाता है। मछलियों की रोई जो कि जलीय कृषि प्रणालियों को पुनः परिचालित करने में सुसंस्कृत होती है, जैसे कि खेतों में उगाई जाती हैं, निस्पंदन प्रक्रिया में मौजूद कुछ जीवाणु प्रजातियों के कारण मिट्टी या बासी स्वाद प्राप्त कर सकती है। मछली और उसके अंडों से इस बेस्वाद स्वाद को हटाने के लिए स्टर्जन को अतिरिक्त ठंडे साफ पानी में रखा जाता है और चार से छह सप्ताह तक भोजन के बिना चला जाता है। उनकी प्राकृतिक प्रजनन आदतों की नकल करते हैं। ये अविश्वसनीय रूप से महत्वपूर्ण है। इस प्रक्रिया के दौरान मछलियों पर जोर ना पड़े क्योंकि वे अपने अंडों को फिर से अवशोषित कर लेंगी। यदि ऐसा होता है तो अधिक अंडे का उत्पादन करने के लिए स्टर्जन को कम से कम एक या दो साल की आवश्यकता होगी। लेकिन ये मानते हुए कि ये सब बिना किसी रोक टोक के हो जाता है, तो वे तीन तरीकों में से एक में मछली के कैवियार निकालेंगे, जो दुनिया भर के सभी प्रकार के रोग किसानों द्वारा उपयोग की जाने वाली तकनीकें हैं। लेकिन आप अगर शाकाहारी या वीगन हैं तो मेरा सुझाव है कि अभी दूर से देखें। अधिक व्यापक रूप से उपयोग की जाने वाली वध विधि में हर व्यक्ति स्टर्जन को मारे जाने से पहले स्तब्ध रह जाता है। जिस पल ये मरता है, ये जरूरी है कि कैवियार को जितनी जल्दी हो सके हटा दिया जाए, क्योंकि इसके शरीर से रसायन निकलते हैं जो मछली के स्वाद और गुणवत्ता को नकारात्मक रूप से प्रभावित कर सकते हैं। मछली पेट में एक चीरा लगाया जाता है और दो अंडे की थैलियों को हटाकर साफ किया जाता है, जिनमें से हर थैली में लाखों अंडे हो सकते हैं। ये आमतौर पर दुनिया भर के रो किसानों से उपयोग की जाने वाली विधि है, भले ही वे किस प्रकार की मछली उठा रहे हो। बाकी मछली को उसके मांस और तैराकी मूत्राशय सहित अन्य उत्पादों के लिए काटा जाने के लिए अलग रखा जाता है, ताकि लगभग कुछ भी बर्बाद न हो। मेरा मतलब है, उस मछली को 10 साल तक एक अंडे के संग्रह के लिए पालने के बाद आप उम्मीद करेंगे कि वे इसके हर आखिरी हिस्से का उपयोग करेंगे। दूसरी विधि विवेश विधि है, जिसे दूध देने के रूप में भी जाना जाता है, जो मछली को कटाई की प्रक्रिया में जीवित देखती है। श्रम को प्रेरित करने के लिए मछली को हार्मोन के साथ इंजेक्ट किया जाता है और एक किसान प्रभावी रूप से मछली को उसके पेट पर दबाकर धोता है, जिससे अंडे एक धारा में बह जाते हैं। ये न केवल स्टर्जन के जीवन को सुरक्षित रखता है, बल्कि इसका मतलब ये भी है कि किसान अपनी मछली से अंडे के कई बैच हासिल करने के काबिल होते हैं, जब तक कि वे उस उम्र तक नहीं पहुंच जाते जहां वे स्वाभाविक रूप से अंडे देना बंद कर देते हैं। इसे आमतौर पर नो किल कैवियार के रूप में जाना जाता है, लेकिन इस पद्धति के साथ कई मुद्दे हैं। एक, श्रम को प्रेरित करने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले हार्मोन अंडे में रसायन छोड़ते हैं जो स्वाद को खराब करते हैं, और दो, धोने के दौरान कैवियार पर शारीरिक रूप से रखे गए तनाव और दबाव की वजह से परिणामी कैवियार नरम और भावपूर्ण होता है। यह इन कारणों से है कि नो किल कैवियार को व्यावसायिक रूप से व्यवहार्य नहीं माना जाता है। इसके बजाय कई किसान पारंपरिक तरीके को चुनते हैं। तीसरी और आखिरी विधि एक और नो किल कैवियार संग्रह तकनीक है, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि क्रूरता मुक्त हो। ये सी सेक्शन विधि है, जहां स्टर्जन के पेट पर एक छोटा सा चीरा लगाया जाता है और घाव को फिर से सील करने से पहले अंडों को सावधानी से बाहर निकाला जाता है। ये निश्चित करने के लिए कि अंडे अपनी बनावट बनाए जाते हैं। ये निश्चित करने के लिए अंडे अपनी बनावट बनाए रखते हैं और जीवित मछलियों के काटे जाने पर वे मटमैले नहीं होते। उन्हें तुरंत पानी कैल्शियम के घोल में डाल देना चाहिए, जबकि ये अंडे को मजबूत बनाता है। ये एक अप्रिय बनावट के लिए बना सकता है, जिसका अर्थ है विधि नंबर एक की तुलना में अंडे की गुणवत्ता के लिए संपूर्ण प्रयास बहुत ज्यादा जोखिम भरा है। उसके ऊपर अंडे की थैलियों को हटाने से मछली में बांझपन होता है, इसलिए फिर कभी अंडे नहीं देगी। साथ ही घाव जल्दी संक्रमित हो सकता है। कुल मिलाकर इस पद्धति से जुड़ी जटिलताएं इसे कम से कम लाभदायक और व्यापारिक रूप से योजना बनाती हैं, लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ता कि उन्हें कैसे काटा जाता है। अंडों की यात्रा यहीं पर खत्म होती है। एक बार हटाए जाने के बाद कटे हुए अंडे आमतौर पर पूरे अंडे की थैलियों को अंडे से बेकार चीजों को हटाने और अलग करने के लिए एक महीन जाली पर धीरे से रगड़ा जाता है, जैसे कि थैली झिल्ली। तोड़ने से पहले अंडों को फिर से धोया और फिल्टर किया जाता है और चिमटी से बाकी गंदगी को हटा दिया जाता है। थोड़ा बढ़ा चढ़ा करके लगता है ना, लेकिन गंभीरता से वे हर आखिरी अंडे के माध्यम से ये निश्चित करने के लिए कंघी करते हैं कि हर एक मानक तय है। वाह, चिमटी के एक जोड़े से लाखों अंडों को छानने का काम जिस किसी का भी होता है ना, तो संत जैसा सब्र होना चाहिए। उसके बाद अंडों का वजन किया जाता है और एक बचाने का काम करने के लिए बहुत महीन नमक की बहुत ध्यान से गिनती की गई मात्रा को मिलाया जाता है और भी मिलाया जाता है। हल्के नमकीन कैवियार को मालोसोल कहा जाता है, जो हल्के नमकीन के लिए रूसी हैं और इसमें नमक की मात्रा पांच प्रतिशत से भी कम होती है। अत्यंत ऊंचे गुड़ वाले कैवियार में तीन प्रतिशत से कम नमक होता है। आठ प्रतिशत तक की नमक सामग्री वाले कैवियार को नमकीन कैवियार या अर्ध संरक्षित कैवियार कहा जाता है। इसका स्वाद कम ताज़ा होता है और इसकी गुणवत्ता कहीं कम बेहतर मानी जाती है। और यदि कैवियार 10 प्रतिशत से अधिक नमक से बना है तो उत्पाद को पायोसनाया कहा जाता है और एक जेली जैसी केक बनती है, जिसे तीन महीने तक रखा जा सकता है। लेकिन इस रूप में भी 500 ग्राम स्टर्जन पायसनिया अभी भी दो सौ पैंसठ डॉलर से ऊपर में बिक सकती है। एक बार एक संतोषजनक मानक के लिए संसाधित होने के बाद कैवियार को लाख पंक्तिबद्ध टिनों में हाथ से पैक किया जाता है। जब कैवियार को पैक किया जाता है तो सभी हवा को अंतरिक्ष से हटा दिया जाता है, क्योंकि जो भी टिन में रहता है वो रासायनिक रूप से अंडे के साथ संपर्क करेगा और उनके स्वाद को नकारात्मक रूप से प्रभावित करेगा। स्वाद को और विकसित करने और गहरा करने के लिए कैवियार को लगभग तीन महीने तक प्रशिक्षित और वृद्ध किया जाता है। फिर इसे वाणिज्यिक टिन में दोबारा पैक किया जाता है और अंत में इन सभी अविश्वसनीय रूप से समय लेने वाली प्रक्रियाओं के बाद कैवियार बेचने के लिए तैयार है। तैयार उत्पाद को तब गुणवत्ता इंगित करने के लिए वर्गीकृत किया जाता है और उत्पादकों को दिखाया जाता है कि अंतिम उत्पाद कितने मूल्य का है। अलग अलग उत्पादों की अपनी ग्रेडिंग प्रणाली होती है, लेकिन ये आमतौर पर किसी दिए गए बैच में अंडों के आकार और बनावट से निर्धारित होता है। बड़े मजबूत अंडे आमतौर पर उच्च गुणवत्ता वाले माने जाते हैं, क्योंकि उनकी बनावट चिकने और मक्खन के स्वाद को बढ़ाती है, जो पारखी मूल्य और लालसा रखते हैं। इन सभी अलग प्रकार के कैवियार के उत्पादन में इतना काम, समय और पैसा खर्च करने के बाद आप ये देखना शुरू कर सकते हैं कि उनमें से कुछ की लागत इतनी अधिक क्यों है। आइए कुछ विशिष्ट लोगों पर एक नजर डालते हैं जिनका हमने पहले उल्लेख किया था। बेलुगा, ओसेट्रा, कलुगा और सेवरुगा। उस आखिरी से शुरू करते हैं तो सेवरुगा मालोसोल, जो कि सबसे ताज़ा, हल्का, नमकीन संस्करण मौजूद है, चार औंस जार में व्यावसायिक रूप से लगभग 450 डॉलर में बेचा जाता है। कलुगा अंडे सेवरुगा से थोड़े छोटे होते हैं, जिसका अर्थ है कि इसके चार औंस की कीमत लगभग 300 डॉलर से थोड़ी सस्ती है। कलुगा की तुलना में थोड़े बड़े अंडे के साथ ओसेट्रा अंडे का आकार बीच में बैठता है, लेकिन सेवरुगा जितना बड़ा नहीं होता। इसे लगभग 360 डॉलर प्रति चार औंस टिन पर रखा जाता है। लेकिन निर्विवाद कैवियार किंग नस्ल निश्चित रूप से बेलुगा किस्म है। आखिरकार ये सबसे बड़े अंडे का उत्पादन करने के लिए स्टर्जन की सबसे बड़ी प्रजाति के लिए समझ में आता है और इनके लिए मात्र आधा औंस की कीमत 425 डॉलर है। ये सिर्फ तीन चम्मच के लायक है। मैं लगभग इन आंकड़ों पर यकीन नहीं कर सकता था, लेकिन प्रमाणित गॉरमेट फूड स्टोर मार्केट के अनुसार एक औंस की कीमत 830 डॉलर हो सकती है और एक किलो सामान कुछ 35.2 आउंस की कीमत चौबीस हजार डॉलर है। लेकिन उस जबरदस्ती वसूली की दर पर भी यह अभी भी दुनिया में सबसे दुर्लभ किस्म नहीं है। वो सम्मान सफेद कैवियार का है, जबकि ज्यादातर कैवियार काले, भूरे या थोड़े हरे रंग के होते हैं। सफेद कैवियार, जैसा कि नाम से पता चलता है, पूरी तरह से सफेद। ये एल्बिनो स्टर्जन द्वारा निर्मित है, जो कि मछली है जिनमें मेलानिन की जन्मजात में नहीं होती है। वर्णक जो इसके तराजू, आंखों, पंखों और यहाँ तक कि इसके अंडों को रंग देता है। ये एक दुर्लभ आनुवांशिक दोष है जिसके बारे में माना जाता है कि ये बीस हजार मछलियों में एक से कम में होता है। परिणामी अंडे छोटे मोती के समान होते हैं, इसलिए कुछ उत्पादक अपने कैवियार को सफेद मोती कैवियार के रूप में लेबल करते हैं।
जबकि ये उपन्यास रंग कीमत में थोड़ा ऊपर जोड़ जा सकता है। ये वास्तव में स्वाद को प्रभावित नहीं करता और इसलिए लागत अलग अलग स्टर्जन के प्रकार से आंकी जाती है, जिससे सफेद मोती हासिल किए गए हैं। तो आप दुनिया के पहले से ही बेशकीमती भोजन की कीमत कैसे बढ़ा सकते हैं यार? आप इसमें सोना मिला लें। वस्तुतः ईरानी अलमास कैवियार, एक प्रकार का एल्बिनो बेलुगा स्टर्जन कैवियार, अपने सफेद कैवियार को एक हीरे से जड़े हुए तेईस कैरेट सोने के टिन में पेश करके आगे बढ़ाते हैं, जिनमें से केवल दो कभी बनाए गए थे। इस असाधारण प्रस्तुति के लिए धन्यवाद। कैवियार अपने चरम पर चौंतीस हजार पाँच सौ प्रति डॉलर किलो की चौंका देने वाली कीमत पर बिकता है। आज अल्मास ओसेट्रा किस्म, जो सुपर फैंसी टिन के साथ नहीं आती है और बेलुगा किस्म के मुकाबले में थोड़े छोटे अंडे देती है, अभी भी अलग तेरह हजार चार सौ पैंतालीस प्रति किलो के लिए खुदरा बिक्री करती है, जबकि उतना महंगा नहीं है। संभावना के लिए आप अभी भी कुछ तेईस सौ चौदह बिग मैक से उस सारे पैसे के साथ कर सकते हैं। आपके पास क्या होगा, एक किलो कैवियार या बड़े मैक का बटलोड? मुझे कमेंट सेक्शन में आके बताएं। और फिर भी ये अभी भी सबसे महंगा कैवियार नहीं है। ये शीर्षक असल रूप से स्ट्रोटार्गो बियांका का है, जिसे सफेद सोने के कैवियार के रूप में भी जाना जाता है, जो विशेष रूप से ऑस्ट्रेलियाई कंपनी गुल द्वारा निर्मित है। ज्यादातर कैवियार के मुकाबले ये ब्रांड अल्बिनो स्टर्जन रो को निर्जलित करता है और इसे एक अनूठी बनावट देने के लिए कटाई के बाद पीसता है, क्योंकि ये इस तरह से निर्जलित है। इसमें लगभग पाँच किलो रोई लगती है, जो कि कुछ ग्यारह पाउंड है, सिर्फ एक किलो दो दशमलव दो पाउंड से थोड़ा ज्यादा। सभी महत्वपूर्ण कैवियार बनाने के लिए इसके बाद ही बाईस कैरेट खाने योग्य सोने की पत्ती की एक बारीक कसा हुआ परत जोड़ा जाता है, जिससे असल में कीमत बढ़ जाती है। असल में नहीं, यही वजह है कि इसे जोड़ा गया है। सोने की पत्ती अपने आप में स्वाद में कुछ भी नहीं जोड़ती। यह विशुद्ध रूप से इस कैवियार को जितना संभव हो सकता है उतना महंगा बनाने के लिए है। कितना महंगा? एक विशाल एक लाख तेरह हजार छह सौ तीस प्रति किलो आउंस। जैसा कि मैंने पहले कहा, यह मोटे तौर पर बत्तीस सौ बीस प्रति आउंस या चार सौ अस्सी डॉलर प्रति चम्मच पर काम करता है। इसे परिप्रेक्ष्य में रखने के लिए सामग्री के एक चम्मच के लिए आप बयासी बिग मैक से अधिक खरीद सकते हैं। हाँ, मुझे पता है कि मैंने वीडियो की शुरुआत में इसका उल्लेख किया था, लेकिन पूरी प्रक्रिया को देखने और ये महसूस करने के बाद कि इस सामान के एक टिन के उत्पादन में कितना समय और प्रयास लगता है, अचानक वो अधिक उच्च मूल्य बिंदु समझ में आने लगा है। अभी भी लगता है कि बिग मैक के पहाड़ के लिए जाऊंगा। <laughs> खैर, हमारे पास ये है, धरती पर सबसे मूल्यवान भोजन कैसे बनाया जाता है और ये इतना महंगा क्यों है, इसकी एक सूची। अगर किसी को मेरी जरूरत है तो मैं यहाँ अपने अकेले बिग मैक में रो रहा हूँ। क्या आपने कभी असली कैवियार खाया है? और इससे भी महत्वपूर्ण बात, क्या आपको ये पसंद आया या कीमत ने आपके मुंह का स्वाद खराब कर दिया? मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में आकर बता रहा। देखने के लिए शुक्रिया। देखने के लिए शुक्रिया।